नमस्कार, मैं राजकुमार और आप जुड़ चुके हैं the local report के साथ। मैं आप सभी को बता दूं कि 5 अगस्त 2019 में Article 370 को जम्मू कश्मीर से हटा दिया जाता है और वो Article 370 इसलिए हटाया जाता है क्योंकि दावा किया जाता है कि अब जम्मू कश्मीर को जो है टेररिज्म फ्री जो है हम स्टेट बनाएंगे, या इसके अलावा जो है बाहर के जितने भी टूरिस्ट हैं वो जम्मू कश्मीर में आएंगे, जम्मू कश्मीर में टूरिज़्म का लुत्फ़ उठा पाएंगे। और इसके अलावा ये भी दावा किया जाता है, बड़े बड़े मंचों से ये बोला जाता है कि अब हम जम्मू कश्मीर में जो है नया कश्मीर बनाएंगे, जिस नए कश्मीर के अंदर कोई आतंकवाद जो है देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन हकीकत अगर मैं आप सभी को बता दूं, हकीकत ये है कि कल के दिन तीन सिविलियन जो है वो मारे जाते हैं और आज के दिन की बात करें तो एक स्कूल के अंदर घुस के पॉइंट ज़ीरो से जो है दो टीचर्स को उड़ा दिया जाता है, जिसमें एक जो है उस स्कूल के टीचर थे और जो दूसरे थे वो उस स्कूल के प्रिंसिपल थे। दावा तो किया जाता है कि हम जो है नया कश्मीर बनाएंगे, लेकिन हकीकत जो है आप सभी को भी, जितने भी लोग जम्मू कश्मीर में रहने वाले लोग हैं, उन्हें पता ही लग गया होगा कि किस तरह का जो है नया कश्मीर बनाया जा रहा है। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं कि तीन दिनों के अंदर जो है पांच लोगों को मारा जाता है और ये जो है terrorism free state Jammu Kashmir जो है वो बनाई जा रही है। जो बड़े बड़े दावे किए गए, हम जम्मू कश्मीर में ये डेवलपमेंट करेंगे, फलान काम करेंगे, रोज़गार बढ़ाया जाएगा, बाहर से लोग यहाँ घूमने आएंगे, यहाँ के लोगों को जो है वो रोज़गार मिलेगा और कहीं ना कहीं जितने भी लोग हैं जम्मू कश्मीर के, जितने पिछड़े हुए लोग हैं, उन्हें कहीं ना कहीं आगे आने का जो है मौका मिलेगा। लेकिन मैं आप सभी को बता दूँ, पिछले तीन दिनों में पांच लाशें जो हैं जम्मू कश्मीर के अंदर जो है गिरती है। मैं श्रीनगर की बात करूं तो मैन सिटी में आके स्कूल के पास, ईदगाह के पास जो बॉयज़ हाई सेकेंडरी स्कूल है, उसके अंदर जो दो टीचर्स को जो है पॉइंट ज़ीरो से मार दिया जाता है। और ये जो जम्मू कश्मीर है ये फ्री स्टेट है, हमारी मिलिटेंसी फ्री स्टेट है, टेररिज्म फ्री फ्री स्टेट है, आतंकवाद फ्री स्टेट है। इस तरह की जो स्टेट है हमारे जम्मू कश्मीर में बन रही है, या इस तरह का जो है नया कश्मीर हमारा जम्मू कश्मीर बनेगा। तो मुझे उम्मीद है कि जितने भी जम्मू कश्मीर के लोग हैं वो भी इस तरह का नया कश्मीर तो नहीं चाहते होंगे, या वो जितने जो कश्मीर में लोग रहते हैं वो भी नहीं चाहते होंगे कि इस तरह का जो है हमारा कश्मीर हो। इसके अलावा मैं आप सभी को बता दूं कि कश्मीरी पंडितों को लेकर जो है बहुत बहुत बड़ी बड़ी चर्चा किए जाते हैं, बड़े बड़े भाषण दिए जाते हैं कि कश्मीरी पंडितों को साथ जो है अन्याय हुआ है, उन्हें हम न्याय दिलाएंगे और उन्हें जो है हम कश्मीर वापस भेजेंगे। तो मैं आप सभी से ये पूछना चाहूँगा, तमाम उन लीडर से पूछना चाहूँगा जो दावा करते हैं कश्मीरी पंडितों को घर वापस भेजने का, क्या कश्मीरी पंडितों को आप वापस भेजकर उन्हें मारने के लिए वहाँ बुला रहे हैं?
कि जितने भी बचे कुचे जो कश्मीरी पंडित रह चुके हैं, उनको जो है वहाँ वापस दे दिया, वापस वहाँ पर बुला दिया जाए, वो वहाँ पर बैठे और बाद में ये जो आतंकवाद का सिलसिला है, ये यूँ ही चला रहे और वो जो बेचारे बचे कुचे कुछ कश्मीरी पंडित रह गए हैं, उन्हें भी जो है आप स्वर्गवास पहुँचाना चाहते हैं। जम्मू कश्मीर की मुश्किलातें तो बिल्कुल भी हल नहीं हुई। पॉलिटिकल पार्टीज़ आती रहती हैं। कुछ कहती हैं कि इन्होंने सात साल में क्या किया, कुछ कहते हैं कि इन्होंने सत्तर साल में क्या किया, लेकिन ओवरऑल मिला के अगर मैं बात करूं, चाहे इसने कुछ नहीं किया, इसने कुछ नहीं किया, लेकिन दोनों ने मिलकर सिर्फ लूटा है जम्मू कश्मीर को या वो लूटा है पूरे भारत को। आज तक जो है कुछ भी नहीं दिया गया। दावा तो कर दिया गया है कि कश्मीरी पंडितों को जो है वो वापस हम पहुँचा देंगे। ऑनलाइन पोर्टल भी जो है खोला गया है, जिसके अंदर कश्मीरी पंडितों को कहा गया है कि आपका जो लैंड रिकॉर्ड है वो आप हमें एसएमएस के ज़रिए या उस ऑनलाइन पोर्टल में जो है वो आप हमें अपनी ग्रीवेंसेस जो है वो भेज सकते हो, ताकि हम उन पर अमल करें और आपको जो आपकी ज़मीन थी, पुश्तैनी ज़मीन थी, वो आपको दी जाएगी। लेकिन सिर्फ दावे ही किए जाते हैं, क्योंकि दावा तो ये भी किया गया था कि जम्मू कश्मीर को जो है टेररिज्म फ्री जो है स्टेट बनाया जाएगा, और उसी तरह दावा ये भी किया गया था कि जो भी कश्मीरी पंडित हैं उन्हें जो है वापस लाया जाएगा। दावा ये भी किया गया था कि 370 तोड़ने के बाद जो है डेवलपमेंट आपको जम्मू कश्मीर की बड़े पैमाने पर दिखेगी, और दावा ये भी किया गया था कि जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं वो कभी भूखे नंगे नहीं मरेंगे। लेकिन हकीकत जो है बिल्कुल इन भाषणों, इन बातों से परे है। हकीकत ये है कि आज भी जम्मू कश्मीर के अंदर श्रीनगर में दिन दिहाड़े जो है वो कत्ल कर दिए जाते हैं, दो डेड बॉडियाँ गिरा दी जाती है और पूछने वाला कोई नहीं। मैं पूछना चाहता हूं तमाम उन लोगों को जो पावर्स में है कि ये जितने भी कर्म कांड जो हो रहे हैं, इनका बेड़ा कौन उठाएगा, इन सब चीज़ों का ज़िम्मेवार कौन है। यहाँ से कश्मीरी पंडितों को अगर आप वापस श्रीनगर में भेज दिए दे, देते हो और बाद में जो है उनके साथ भी इसी तरह की जो है हादसे हो जाते हैं, तो उसके ज़िम्मेवार कौन है। सिर्फ भाषण ही हमें बहुत सुनने में और नेता को बोलते हुए बहुत अच्छे लगते हैं, वो लोग भाषण देते बाद बहुत अच्छे लगते हैं कि चलिए जो इन्होंने कहा है, क्योंकि लोग उम्मीद करते हैं कि जो नेता होगा, जो हमें रिप्रेजेंट करके लोगों के सामने लाता है, वो शायद कभी झूठ ना बोले। लेकिन हकीकत यही है कि आज तक जितने भी राजनेता या नेता आए, चाहे वो ए पार्टी के हों या बी पार्टी को हो, बी पार्टी के हों, उन्होंने जो है हकीकत में लोगों का खून चूसा है, दिया उन्हें कुछ भी नहीं। क्योंकि 370 तोड़ने के बाद जहां तक मिलिटेंसी फ्री करने का दावा किया गया था, तो वो अभी तक भी फ्री नहीं हुई है। तो कहाँ गया वो आतंकवाद का वादा? क्यों नहीं जम्मू कश्मीर में जो है आतंकवाद ख़त्म हो रहा है? आखिर जम्मू कश्मीर के यही सवालात रहेंगे कि अभी तक जो है क्यों नहीं मिलिटेंसी फ्री जो है हमारा जम्मू कश्मीर हुआ, या जो कश्मीरी पंडित थे हमारे क्यों नहीं वो अपनी जगहों पर वापस पहुँचे, क्यों नहीं जो कश्मीरी पंडितों को है उनकी ज़मीन मिली।
क्यों नहीं जो यहाँ के लोग हैं उन लोगों को रोज़गार दिए गए, जो जम्मू कश्मीर के लोगों को डेवलपमेंट के नाम पर जो है लारे लगाए गए, आखिर कब ये काम पूरे होंगे, कब हमारा जम्मू कश्मीर जो है मिलिटेंसी फ्री बनेगा, कब कश्मीरी पंडितों को जो है उनकी पीड़ा से हटाकर उन्हें उनकी जगहों पर पहुँचा दिया जाएगा, कब जो है यहाँ की डेवलपमेंट होगी, कब यहाँ के जो युवा हैं उन्हें रोज़गार मिलेगा। सिर्फ भाषण देने से ही कुछ नहीं होगा, जब तक ना ग्राउंड पर काम किया जाएगा तब तक जो है कुछ नहीं हो सकता। तो आप यूं ही बने रहें the local report के साथ। उम्मीद करता हूं कि आप भी जो है इस बारे में सोचेंगे और कमेंट बॉक्स में भी जो है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि और क्या कुछ प्रॉब्लम्स आपको ऐसी लगती है जो कि सरकारें बदलने के बाद भी जो है ठीक नहीं।
TLR presenting नानी की कहानी on 10K subscribers on YouTube.
Amazing!
आपको डराएगी।
नानी की कहानी, मीठी मीठी कहानी, मीठी मीठी कहानी, नानी की कहानी, नानी की कहानी, सुनो मीठी मीठी कहानी।
मैं तुम्हारे लिए कहानियों का खजाना लाई हूँ। इन कहानियों में मेरे लिए, तुम्हारे लिए और सारी दुनिया के लिए संदेश है, जिसे हम रोजाना जीवन में इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये भी कहानियाँ सुनाओ ना।
क्यों नहीं? तो सुनो पहली कहानी।